भारत में आज के समय एक बड़ा विवाद छिड़ा हुआ है कि एक सही आयु क्या है विवाह करने की। बड़ा भयंकर प्रश्न है और इस प्रश्न के उठने का कारण है कि सरकार ने विवाह की आयु को लड़का लड़की सभी के लिए 21 वर्ष कर दिया है। इस पर सभी की अपनी राय है। इनकी मानो तो लड़की को पीरियड्स आ जाएं यानी 15 वर्ष की हो जाए तो करा दो। इनकी मानो तो पिता जितना शीघ्र अपनी पुत्री का विवाह कराएगा उतना सही है, क्योंकि शैतान कभी भी आपके ऊपर आ सकता है और आप अपनी पुत्री या बहन का ही रेप कर सकते हो।
ऐसा है ना कि जब अब हमने या हम देखा है कि अगर लड़की अपनी लड़की, मेरी बेटी, मेरी बहन घर में अकेली है तो भी मेरे संस्कार ये मुझे बताया गया है कि अकेली बेटी के साथ मत रहो, शैतान कभी सवार हो सकता है। और हम देख रहे हैं आज।
शुक्र है आयशा टोकियो मुंबई में रहती है, इनके घर यूपी में नहीं। वेदों शास्त्रों में भी इस विषय पर लिखा गया है और कहा गया है लड़की को तब ही विवाह करना चाहिए जब वो मानसिक और शारीरिक दृष्टि से पूर्णतः विकसित हो जाए। मेडिकली माना जाता है कि 24 की आयु में मानसिक विकास पूरा हो जाता है, तो वेदों के अनुसार लगभग 24 की आयु के उपरांत ही विवाह होना चाहिए। तो वहीं ऐसा क्या हुआ कि सरकार को ये डिसीजन लेना पड़ा? इन सभी प्रश्नों पर दृष्टि डालेंगे, आप हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए Aaj Ki Taza Khabar. तो जी अध्याय प्रारंभ करने से पहले एक आवश्यक सूचना, हमारी डॉक्यूमेंट्री नव वर्ष पर रिलीज होगी हमारे नए चैनल AKTK डॉक्यूमेंट्री पर। सभी से अनुरोध है कि अति शीघ्र उस चैनल को सब्सक्राइब करें, लिंक पिन कमेंट में है। अब आते हैं टॉपिक के ऊपर। रेप से यदि बचना असंभव हो जाए तो उसे एंजॉय करो, ऐसा कहना है कांग्रेस के कर्नाटका के एमएलए का। वहीं प्रियंका गांधी वाड्रा का यूपी में कहना है बेटी हूं कर सकती हूं। एक ओर खुद को फेमिनिस्ट दिखाया जा रहा है, कतई महिला हितैषी, वहीं दूसरी ओर ऐसी बातें की जा रही हैं। वहीं अबू आजमी की कहानी तो अभी अभी आपने प्रारंभ में ही सुन ली। इधर से समाजवादी पार्टी के शफीकुर रहमान ने 21 वर्ष का जो लॉ बनाया गया है उस पर कहा कि लड़कियां ऐसा करने से ना आवारगी और ज्यादा करेंगी।
लड़कियों को ज़्यादा उम्र बढ़ा देने से बहरहाल हालात बिगड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
और जो 18 साल की उम्र भी काफ़ी थी उनके लिए।
जी।
और वो हमेशा चली आ रही थी और इस वरना इसमें ज़्यादा आवारगी का मौका मिलेगा।
वाह मियाँ। वहीं झारखंड के मिनिस्टर हफीजुल हसन का कहना है कि लड़कियों की संख्या ना वैसे ही इतनी ज़्यादा हो रही है, इतनी बढ़ रही है, तो इसलिए शादी की आयु है उसको 16 कर देना चाहिए। उधर से ओवैसी ने भी कहा कि यदि लड़की 18 में वोट देकर सरकार चुन सकती है तो पति क्यों नहीं। अबे इसको बैरिस्टर किसने बनाया बे? सरकार हर 5 वर्ष में चुन सकते हैं और पति को हर 5 वर्ष में चुने क्या? ऐसा कैसे चलेगा रे? ऐसे तो तू सारा केस हार जाएगा भाई। लॉजिक नहीं है तुम्हारा बात में। पर प्रश्न एक ये भी कि इतना घटिया सोच, ये इतना घटिया माइंडसेट आता कहाँ से, ऐसी बातें निकलती कहाँ से हैं? तो इसके लिए आप माइंडसेट नाम की एक पुस्तक पढ़ सकते हो और पढ़ने का समय नहीं है तो भाई पुस्तक को सुना भी जा सकता है। कहाँ पर? तो kukuFM पर जाइए, बड़ी सारी पुस्तकें हैं, उन्हें सुनिए। 1 रुपया प्रतिदिन का शुल्क है, डिस्काउंट भी उपलब्ध है 50% का पहले 250 डाउनलोड्स पर। कोड है AKTK50। वहीं AKTK20 ये है 20% डिस्काउंट के लिए और सभी के लिए उपलब्ध है। तो जी पहले थोड़ा सा इतिहास जान लेते हैं। भारत स्वाधीन हुआ और हिंदू मैरिज एक्ट आया। उसमें क्लियरली लिखा गया कि हिंदू केवल एक शादी कर सकता है और शादी की आयु ना निर्धारित कर दी गई 18 वर्ष लड़की के लिए, 21 वर्ष लड़कों के लिए। परंतु मुस्लिम समाज 15 वर्ष में लड़का लड़की किसी का भी निकाह कर सकता था। उसके बाद स्पेशल मैरिज एक्ट आया उन्नीस सौ चौवन में और prohibition of child marriage act 2006 आया। अब ये जो सभी लॉज थे ना, इनमें सेम आयु लिखी गई थी, परंतु ये नियम या तो हिंदुओं के लिए था या फिर इनमें किसी रिलीजन का ना उल्लेख नहीं किया गया था। अब यदि एक 17 वर्ष की मुस्लिम लड़की का निकाह होता है और केस कोर्ट में जाता है तो भाई कोर्ट खुद कंफ्यूज रहता था कि करूं क्या। ऐसा केस 2006 में ना कर्नाटका और गुजरात की हाई कोर्ट में गया। वहां पर कोर्ट्स ने माना कि ये चाइल्ड मैरिज है, अर्थात इलीगल है और मुस्लिम पर्सनल लॉ के अंडर नहीं आएगी। 2018 में Punjab and Haryana high court में ऐसा केस गया तो my Lord ने कहा मुस्लिम पर्सनल लॉ और उसी के अकॉर्डिंग ये चाइल्ड मैरिज नहीं है। 2006 में जिस गुजरात कोर्ट ने ऐसे केस को चाइल्ड मैरिज माना था उसे 2014 में लीगल मैरिज माना और 2015 में इलीगल माना। भैया देखो, अफीम खाने तक तो ठीक था, परंतु कनूला लगाकर सीधा अफीम की ड्रिप चढ़वा लेना ये कुछ अधिक ही हो रहा है भाई। तो पूरे न्यायिक तंत्र में एम्बिग्यूटी थी कि ऐसे केस में करें तो करें क्या। इस पर पिछली सभी सरकारें नेत्र मूंद कर खर खर की ध्वनि निकाल रही थी, सो नहीं रही थी, केवल दिखा रही थी कि सो रही हैं। अब भाई सीधे संविधान के किसी लॉ में अमेंडमेंट करके उसके अंडर मुस्लिम पर्सनल लॉ को लाना अपने आप में एक समस्या का विषय है। तो भैया बेटर है एक नया नियम लाया जाए जिसके अंडर सभी धर्म आ जाएं। अब महिलाओं की शादी की आयु 21 वर्ष की कर दी गई है, जिसके अंडर सभी धर्मों को लाया जा रहा है। फिर क्रिश्चियन मैरिज एक्ट हो या फिर, अ, पारसी या फिर मुस्लिम पर्सनल लॉ, सभी के लिए आयु 21 वर्ष रख दी जाएगी।
Okay.
The earlier laws, they are separate High Court judgments on separate issues, whether Muslim personal law will triumph or Child Restraint Act will triumph. So I hope this law is very, very clear and specific that it covers all daughters of India, irrespective of religion.
Rahul,
Will it cover all daughters of India?
may I?
Will it cover all daughters of India?
Yes.
Ma'am, ma'am, Sanju.
Rahul?
यहां से आपका Uniform Civil Code के जो 5 मुख्य डिफरेंसेस है ना, उनमें से एक मुख्य डिफरेंस समाप्त हो जाता है। किसान प्रोटेस्ट के समय कहा गया था कि किसानों से बिना बातचीत के ये नियम बना दिए गए, परंतु महिलाओं की शादी की आयु बढ़ाने के लिए ये भी नहीं कह सकते भाई, क्योंकि 20 जून 2020 को ministry of women and child development ने एक टास्क फोर्स बनाई, जिसका मुख्य उद्देश्य था ये जानना कि महिला की शादी की आयु और उसके न्यूट्रिशन, महिलाओं में होने वाले अनीमिया, आईएमआर, एमएमआर और अदर सोशल इंडिसेस पर क्या प्रभाव पड़ता है। उस टास्क फोर्स ने अपना कार्य प्रारंभ किया और पाया एक अच्छा खासा कोरिलेशन है। कई एनजीओ और कई यूनिवर्सिटीज को साथ लेकर सर्वे किया गया। भारत के नगरों एवं गांवों में ट्राइब से लेकर सभी धर्मों की महिलाओं से बात की गई और उसके बाद डिसीजन लिया गया कि 21 वर्ष आयु कर देनी चाहिए शादी के लिए। इससे जेंडर न्यूट्रलिटी भी आएगी और जो ये सोच है कि लड़कों की ग्रेजुएशन और लड़कियों के स्कूल के उपरांत शादी करा दी जाए, वो भी बदलेगी। अब लड़कियों को भी ग्रेजुएट बनाया जाएगा। भारत वो स्थान है जहां पर चाइल्ड मैरिज बड़ी संख्या में होती थी। वर्ष 2005 में चाइल्ड मैरिज का दर 47% था, आज वह दर गिरकर 22% हुआ है। अब जब हम इस आयु को बढ़ा देते हैं तो ये दर जो है ना आपको घटने की जगह बढ़ता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि लोगों को आदत है कि 18 की लड़की होते ही शादी कराने, और वो, वो आदत एकदम नहीं बदलेगी। इसके लिए प्रयास करना पड़ेगा। देखना यह है कि सरकार किस स्तर पर ऐसे प्रयास कर पाती है।
आप सभी को स्मरण होगा कि उत्तराखंड के सीएम ने लड़कियों की फटी जीन्स पे एक टिप्पणी की थी और उसके बाद उसे एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया गया था। रवीश से लेकर सभी ने उसके ऊपर अपनी अपनी टिप्पणी की थी, लेकिन इस मुद्दे के ऊपर इतनी भयंकर टिप्पणियां की गई हैं बहुत लोगों के द्वारा और उसको फिर भी मुद्दा नहीं बनाया गया है। क्यों? क्योंकि एक विशेष पार्टी के लोगों ने ऐसा कहा है और वो विशेष पार्टी इन सभी लोगों की ना फेवरेट है, तो उनके अगेंस्ट कैसे बोल सकते हैं? हाँ, भाजपा के अगेंस्ट बोल सकते थे। वहीं कांग्रेस उत्तर प्रदेश में भी प्रियंका गांधी की अगुवाई में यही सिद्ध करने में प्रयास कर रही है कि भाई कांग्रेस महिला सशक्तिकरण के लिए कार्य कर रही है, वहीं भाजपा महिला विरोधी है। वहीं फेमिनिज्म इन इंडिया नाम का एक पत्रिका है जिसका यथार्थ नाम इस्लामिज्म इन इंडिया होना चाहिए, उसके सभी कार्य भी वैसे ही हैं। उनके लिए ना घूंघट, उनके लिए घूंघट का अर्थ है महिला को दबाना, लेकिन बुर्का है फ्रीडम। उस फेमिनिज्म इन इंडिया ने भी भाजपा को नारी विरोधी बताते हुए इस नए नियम पर लिखा कि नहीं नहीं, सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए, ये नया नियम नहीं लाना चाहिए। भाई उस पोस्ट के कमेंट सेक्शन पर जाइए और फेमिनिस्ट महिलाओं ने फेमिनिज्म इन इंडिया की रजाई सी भर रखी है। तो महिलाएं इस बिल को पसंद कर रही हैं, उनसे प्रसन्न है। वैसे भी भारत में जो एवरेज एज है शादी की वो 22 वर्ष है और ये किसी सरकार के प्रेशर में नहीं है, केवल गुणवत्ता देखकर है। और रही बात सरकार के एंटी विमेन होने की, तो भारत में फीमेल लिटरेसी रेट बड़े वेग से आगे बढ़ रहा है। 2014 में इकसठ प्रतिशत भारतीय महिलाएं लिटरेट थी, जो कि अब आंकड़ा बहत्तर प्रतिशत तक पहुंच चुका है। वहीं 15 से उनचास आयु वर्ग की अगर हम बात करें तो नवासी प्रतिशत महिलाएं साक्षर मिलेंगी। हरियाणा, जहां पर सबसे निम्न स्तर का सेक्स रेशो हुआ करता था, हजार लड़कों पर आठ सौ बहत्तर लड़कियां हुआ करती थी, 2014 में वो सेक्स रेशो सुधर कर 922 लड़कियां हजार लड़कों पर पहुंच गया है दिसंबर 2020 तक। अब आप समझ सकते हैं कि भाई कौन महिला विरोधी और कौन महिला विरोधी नहीं। आशान्वित हूँ वीडियो पसंद आया होगा और आप हमारे नए चैनल को अतिशीघ्र सब्सक्राइब करेंगे। लिंक जो है वो पिन कमेंट में आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप देख रहे थे Aaj ki Taza Khabar. जय हिंद, जय भारत।